स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel Yojna gyan4u में, जहां हम आपके लिए हर रोज सरकारी योजनाएं और उनके अपडेट लेकर हाजिर होते हैं। आज हम आपके लिए लेके आए हैं OPS vs NPS, यानी पुरानी और नई पेंशन स्कीम में क्या अंतर है और कर्मचारियों को किसमें अधिक फायदा हो सकता है। आइए जानते हैं पूरी डिटेल में जानकारी। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन की घंटी दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियोस की जानकारी तुरंत मिल सके। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर जरूर करें। केंद्र सरकार ने न्यू पेंशन स्कीम यानी कि nps के रिव्यू के लिए कमेटी बनाने का ऐलान किया है। देश में लंबे समय से पुरानी पेंशन स्कीम यानी कि OPS और नई पेंशन स्कीम यानी कि nps को लेकर केंद्र सरकार और विपक्ष के बीच खींचातानी चल रही है। गैर बीजेपी राज्यों में पुरानी पेंशन स्कीम अहम मुद्दा रही है। कांग्रेस ने हिमाचल प्रदेश के विधानसभा चुनाव के दौरान पुरानी पेंशन स्कीम को बड़ा मुद्दा बनाया था। कांग्रेस जब जीतकर सत्ता में आई तो उसने ओल्ड पेंशन स्कीम को लागू करने का ऐलान किया। केंद्र सरकार रुख इस स्कीम को लेकर हमेशा विपक्ष के उल्ट रहा है। मोदी सरकार इसे लागू करने के पक्ष में अभी तक नजर नहीं आई है, लेकिन अब सरकार ने नई पेंशन स्कीम को रिव्यू करने के लिए कमेटी गठित करने का ऐलान किया है। तो ऐसे में आइए समझ लेते हैं कि नई और पुरानी पेंशन स्कीम में क्या अंतर है। इस साल जनवरी के महीने में योजना आयोग के पूर्व अध्यक्ष मोंटेक सिंह आहलूवालिया ने OPS को लेकर बड़ी बात कही थी। उनका कहना था कि कुछ राज्य सरकारों द्वारा पुरानी पेंशन योजना को फिर से शुरू करना वित्तीय दिवालियापन की रेसिपी है। मोंटेक सिंह आहलूवालिया ने कहा था कि इस कदम को आगे बढ़ाने वाले के लिए बड़ा फायदा यह है कि दिवालियापन 10 साल बाद आएगा। देश में नई पेंशन स्कीम 1 जनवरी 2004 से लागू है। पुरानी और नई पेंशन स्कीम में काफ़ी अंतर है, दोनों में कुछ फायदे और नुकसान हैं। पुरानी पेंशन स्कीम के तहत रकम का भुगतान सरकार के खजाने से होता है। वहीं पुरानी पेंशन स्कीम में पेंशन के लिए कर्मचारियों के वेतन से कोई पैसा कटने का प्रावधान नहीं है। OPS के तहत रिटायरमेंट के समय वेतन की आधी राशि कर्मचारियों को पेंशन के रूप में दी जाती है, क्योंकि पुरानी स्कीम में पेंशन का निर्धारण सरकारी कर्मचारी की आखिरी बेसिक सैलरी और महंगाई दर के आंकड़ों के मुताबिक होता है, जबकि नई पेंशन योजना में निश्चित पेंशन की कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि ये शेयर बाजार पर आधारित है, जिसमें बाजार की चाल के अनुसार भुगतान किया जाता है। पुरानी पेंशन योजना में कर्मचारी की सैलरी से कोई कटौती नहीं होती थी। nps में कर्मचारियों की सैलरी से 10% की कटौती की जाती है। नई पेंशन स्कीम में जीपीएफ की सुविधा उपलब्ध नहीं है, जबकि पुरानी पेंशन स्कीम में ये सुविधा कर्मचारियों को मिलती है।
अगर नई पेंशन स्कीम की बात करें तो इसमें रिटर्न बेहतर रहा तो प्रोविडेंट फंड और पेंशन की पुरानी स्कीम की तुलना में कर्मचारियों को रिटायरमेंट के समय अच्छा पैसा मिल सकता है, क्योंकि ये शेयर मार्केट पर आधारित स्कीम है, इसलिए कम रिटर्न की स्थिति में फंड कम भी हो सकता है। पुरानी पेंशन स्कीम में 20 लाख रुपए तक ग्रेचुइटी की रकम मिलती है। वहीं रिटायर्ड कर्मचारी की मृत्यु होने के पर उसके परिजनों को पेंशन की राशि मिलती है। सबसे अहम बात यह है कि पुरानी पेंशन स्कीम में हर छः महीने बाद मिलने वाले डीए का प्रावधान है, यानी जब सरकार नया वेतन आयोग लागू करती है तो भी इसमें पेंशन की स्कीम में सॉरी पेंशन की रकम में बढ़ोतरी होती है। केंद्र सरकार अब तक कहती रही है कि ओल्ड पेंशन स्कीम सरकार पर भारी बोझ डालती है। यही नहीं, पुरानी पेंशन स्कीम से सरकारी खजाने पर ज़्यादा बोझ बढ़ता है। रिजर्व बैंक ने अपनी एक रिपोर्ट में कहा था कि ओल्ड पेंशन स्कीम को लागू करने से राजकोषीय संसाधनों पर अधिक दबाव पड़ेगा और राज्यों की सेविंग पर नेगेटिव प्रभाव पड़ेगा। पुरानी पेंशन और nps में क्या अंतर है, आइए शॉर्टकट में समझ लेते हैं। ओल्ड पेंशन स्कीम के तहत जब कर्मचारी रिटायर होता था तो उसे अंतिम सैलरी की 50 फीसदी राशि का भुगतान पेंशन के तौर पर किया जाता था। वहीं nps में मिलने वाला रिटर्न और पेंशन बाजार जोखिम के अधीन रहती है। सरकारी कर्मचारी ओल्ड पेंशन स्कीम को बहाल करने की मांग पर वर्षों से अड़े हुए हैं। दूसरा है, सबसे अच्छा nps और OPS कौन सा हो सकता है। हालांकि OPS कर्मचारियों के लिए सुविधाजनक लगता है, विशेषज्ञों का कहना है कि nps अर्थव्यवस्था के लिए टिकाऊ है, क्योंकि सरकार OPS के तहत मुद्रास्फीति और दीर्घायु को पूरा जोखिम वहन करती है। आशा करते हैं कि जानकारी फायदेमंद होगी और ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।